को को जो जो डूसो मैंने किनारे से κα्ट कि'Dॉ पोटल लगा लिए और दो मिनेस तृख तरह के एक साइड पर लगाया है और एक स्लाइस पर मैंने तोनों साइड पर लगाया है इसमें तीन डृए साइड यूज होते तो इसमें जाएगी चिकल एक अपिलिया मेने गॉइल करके पीस कर लिए इसमें पर अंडे जाएगे चार मायनीस जाएगी मस्टर्ड टेस्पून जाएगा अपनी मर्जिक से लिए काली मिरच क्रेच अंडे जाएगे चार बटर जाएगा उसमें लगा चिपिन स्लाइस पे और यह चीज है चीज स्लाइस और थोड़ से टूल्पिक चाहिए यह मैंने खीरा लिया है खीरे के स्लाइस कर लिए तो अब तादे आगे कर लिए और थोड़ा से लेटिस मिकालिये तो इसमें इस सब चीजे जाती है अब हम बताते हागी क्या तो अब आगे क्या आगे अब आगे अब आगे अब आगे कर दोगा क्यू कर दोगे का लेगा नवक नामक काली मिर्च यह सब चिज़ें डालें चिकन डालिए नमक काली मिर्च माहिनी और मस्टर्ड पेस्ट यह सब चिज़ें डाल के मैं से मिक्स कर जोगी कि यह होगी है कि यह हम अंदे के स्लाइस कर दिंगे कि देखिजी मैंने स्लाइस लिया है इसके एक तरफ मैंने बटर लगाया है मखर लगाया है अब मेस में डालोंगी कि यह पैस्ट जमने में आया था हुआ अट है तो है कि अधिक प्रद्ट टाणें गें आए अग्याओं लेटिस रादने के बाद इस पर रखेंगे हम ये इस लाइस पर मेरे दोने तरफ मखन लगाया है यह मैं इसको परखूंगी इस पर में तोड़ा से लखाऊंगी यह लखाने के बाद कि में इसको पर नेटिस रखूंगी अंधे रख देंगे इसको पर बेटिस रखूंगी चीज डालने के बाद इसको पर तिमाटर रख देंगे और फिर यह स्लाइब तुट्टिक लगा देंगे ताकि कारने में आसानी हो इसे तरह साधे बना देंगे और यह बहुत मज़ें का अच्छा लगता है बच्चों को बहुत पस्कादा आप में हीटा में बनाएं पार्टी में बनाएं अफ्ताफली भी बना सकते हैं तो आप बनाएगा बताएगा कैसे लगा और मेरा फेल्बूक उद्विजवाइब किजिए गुज़ मिस्वाइब किजिए और आभी जासे दीजेए आप